Hello friends, Marwadi Reena kitchen में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मूली की भाजी। मूली की भाजी सर्दियों में बहुत बनाई जाती है और सर्दियों में मूली बहुत आती है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ये सब्जी सीजनल है। तो आइए शुरू करते हैं मूली की भाजी बनाना। मैंने यहाँ 500 ग्राम मूली ली है और एक मीडियम साइज का प्याज लिया है, इसको बारीक कट कर लिया। एक अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी हम इस तरीके से लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लेंगे। हम यहाँ मूली की भाजी पत्तों के साथ बना रहे हैं। कई बार आप ऐसा करते हैं, सब्जी तो मूली की बनाते हैं लेकिन मूली के जो पत्ते हैं उनको कट करके फेंक देते हैं। हम यहाँ पत्तों के साथ सब्जी बना रहे हैं। हरी मिर्च को भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे और लहसुन को हम, आप चाहे तो लहसुन को इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ लहसुन को कट करने कट नहीं कर रही हूँ। मैं इसको थोड़ा दरदरा कूट लूँगी। कूटे हुए लहसुन का टेस्ट अलग आता है और इससे हमारी जो मूली की भाजी है उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। लहसुन को इस तरीके से दरदरा कर लिया है। यदि आपको फ्रेंड्स मेरी रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। प्याज, लहसुन और हरी मिर्च इनको हमने कट कर लिया है। अब हम मूली कट करते हैं। तो मैंने यहाँ 500 ग्राम मूली ली है और हम यहाँ पहले इसके पत्तों को कट करके अलग कर देंगे और मूली को हम छील लेंगे। छीलने से क्या होता है, इसके ऊपर कई बार जो जड़ वाला हिस्सा होता है, थोड़े थोड़े जड़ लगी हुई होती हैं, छीलने से वो सारी हट जाती हैं। कट करने से पहले मूली को अच्छे से साफ कर लेना है धोकर, और इसको इसमें बहुत मिट्टी लगी हुई होती है इसलिए मैंने इसको पहले से ही अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। इसी तरह हम मूली का छिलका उतार लेंगे। मूली का छिलका हमने उतार लिया है और अब हम मूली कट करते हैं। मूली के जो टुकड़े हैं ना हमें ज़्यादा छोटे करने हैं ना ही ज़्यादा बड़े करने हैं, हमें मीडियम साइज में कट करने हैं, क्योंकि हम मूली की भाजी उबाल के बनाएंगे। वैसे तो इसके बिना उबाले भी सब्जी बन सकती है, लेकिन हम उबाल के बनाएंगे। उबालने के बाद आपको इसका टेस्ट बहुत डिफरेंट लगेगा और अच्छा भी लगेगा। इसी तरह हम सारी मूली कट कर लेंगे।
अब हम मूली को अलग बर्तन में निकाल लेंगे और अब हम मूली के पत्तों को कट करते हैं। तो ये आगे वाला हिस्सा है, इसको हम कट करके अलग कर देंगे और इस तरीके से कट कर लेंगे। मूली के पत्तों को ना ज़्यादा बारीक कट करना है, ना ही ज़्यादा बड़े करना है, हमें इस तरीके से कट करना है। सारे पत्ते हमने कट कर लिए हैं। अब हम इनको भी मूली वाले बर्तन में डाल लेंगे। मैंने इनको पहले ही अच्छे से धो लिया है। आप इनको कट करने के बाद में भी धो सकते हो, लेकिन पहले धोने से इनकी सारी मिट्टी निकल जाती है। अब हम उबाल के मूली की भाजी बना रहे हैं, तो हम एक कुकर लेंगे और कुकर में हमें इनको डाल देना है और साथ ही में हम इसमें डालेंगे दो गिलास पानी। यदि मूली की भाजी आप ज़्यादा बना रहे हो तो पानी भी ज़्यादा यूज कीजिए। 500 ग्राम मूली में मैंने यहाँ दो गिलास पानी यूज किया है उबालने में। अब हम इसको गैस पे चढ़ा देंगे और इसमें हमें तीन सीटी दिलानी है। तीन सीटी आ चुकी है कुकर में। अब हम कुकर को गैस से नीचे उतार लेते हैं और इसका ढक्कन खोलते हैं। ये देखिए, मूली हमारी उबल चुकी है। अब हम एक बर्तन लेंगे और उसमें हम इस तरीके से छलनी रख के इनको छान लेंगे। इससे क्या होता है, मूली का जो एक्स्ट्रा पानी है निकल जाएगा। और जार से हम इनको इस तरीके से प्रेस कर देंगे। इससे क्या होता है, जो मूली में पानी रहता है वो निकल जाता है। अब हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। वैसे तो आप इस सब्जी को किसी भी तेल में बना सकते हो, लेकिन सरसों के तेल से इस सब्जी में टेस्ट दुगना बढ़ जाता है। और तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच जीरा और अब इसमें डालेंगे हम हरी मिर्च और अदरक जो हमने कट कर लिए थे। अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ प्याज और इन सभी को हमें अच्छे से पका लेना है। प्याज को हमें इतना पकाना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम कुटा हुआ लहसुन। इस सब्जी में लहसुन थोड़ा मैंने एक्स्ट्रा यूज किया है। आप लहसुन अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। प्याज को हमें बिल्कुल ब्राउन नहीं करना, थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए इतना पकाना है। प्याज हमारा पक चुका है। अब इसमें हम मसाला ऐड करते हैं। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। मसाला हमारा पक चुका है। अब इसमें हम जो मूली हमने फ्राई की थी ना, वो उबाली थी, उसको हम ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें हमें 10 मिनट तक पकाना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। अभी इसमें और कुछ ऐड नहीं करना है। सब्जी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको सब्जी भी बोल सकते हो या भाजी भी बोल सकते हो। मूली की भाजी हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसको रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए हम इसको सर्व करेंगे तिकोने वाले पराठे के साथ। तो मैं आपको तिकोने पराठे बनाने की तरीका बताती हूँ जो बहुत ही कम समय में और आसानी से बनाए जा सकते हैं। मैंने यह आटा गूंथ के पहले ही रख लिया है और हम एक लोई लेंगे रोटी की साइज की, उसको हम इस तरीके से राउंड शेप में बेल लेंगे। हमें इस तरीके से रोटी बेल लेनी है। अब हम इसमें हल्का सा घी लगाएंगे। मैं यहाँ देसी घी यूज कर रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ पे ऑयल भी यूज कर सकते हो। देसी घी लगाने के बाद में हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और सेकंड पार्ट में भी हम इसे फोल्ड कर देंगे। अब हमें कुछ नहीं करना, बेलन से हमें बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेल लेना है। तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम पराठा और इसको हम पहले बिना घी लगाए ही सेकेंगे। अब इसको पलट देंगे हम और पलटने के बाद में इसमें हम वापस घी लगा देंगे हल्का सा और इसको हम इस तरीके से प्रेस करते हुए दोनों साइडों से दबाते हुए सेक लेंगे। तो ये देखिए तैयार हो चुका है हमारा तिकोना वाला पराठा। देखिए पराठा पक जाता है ना जब इस तरीके से खुल जाता है, पराठा हमारा खुल रहा है, मतलब पराठा हमारा बनके तैयार हो चुका है। इस तरीके से हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। आइए हम अब हम सर्व करते हैं मूली की भाजी पराठों के साथ। ये देखिए कितनी परफेक्ट सब्जी बनी है हमारी और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। मूली की भाजी के साथ हम तिकोने पराठे सर्व कर रहे हैं। ये देखिए कितनी परफेक्ट थाली लगी है और साथ ही में हम ऐड करेंगे इसमें दही। दही में हम भुना हुआ जीरा ऐड कर देते हैं।
और तैयार हो चुकी है हमारी मूली की भाजी की सब्जी। पराठों के साथ में आप इसको सर्व कीजिए और एंजॉय कीजिए। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो रेसिपी को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऑल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ अगली वीडियो में, और मुझे कमेंट ज़रूर करना रेसिपी कैसी लगी। Thank you.